चुट्टलाल जी जैबीर नमवजाए सभी बीदा पिपल कंसेप्ट तो इतना सर अवाज आ रही है के मेरी युगेदर जी आ रही है सर आ रही है अच्छी आवाज आ रही है क्योंकि मैं लेप्टॉप पे नहीं हूँ हमी कोई नहीं कोई आवाज अच्छी है बहुत ही नेचिरल कंसेप्ट है और डlease कंसेप्ट के बारे हम बताया जाता है इससे इससे बड़िया कंसेप्ट हो नहीं सकता कंसेप्ट को बताने में सुदीर् राजी है अमरे ह conservatives कटके सर हैं, भेल साहब हैं, करिम बोध जी हैं और जो भी इस दिरली कंसेफ्त बतातें हैं, तो यह सिधा चिदा कंसेप्ट है जो सब के समझ में आ रहा है और 具arms Jetzt नोग जुड़ रहे हैं है और जोडने और जोडने में कोई कंसेट की जरत है नहीं वैसे यह Archite कंसेप्ट आमें जोड़ना है और जीतना है कि यह कंसेप्ट हमारा कोई नया कंसेप्ट नहीं है हमारे परकोदादों को कंसेप्ट है और यह सम॓ं संग जो है वो हमारा जो संग है वो बहुत बढ़ाना संग है और बुद्ध से पहले का संग बनवा है बुद्ध भी एक संग के सदस थे ना की संग के नेता तो हम देख रहे हैं कि जो संग हमारा कमजोर पढ़ता गया असोग समराट के टाइम में हम एक महावारत कहलाते थे हमारा जो राजी था वो अफगानिस्तान इरान से लिकरके इधार पूरा पूर्वी जो अपना साउथ इस्ट एसिया है वहां तक फिला हुआ था और साउथ के अंदर भी फिला किया था वह इसलिए खड़ा किया था कि वह जो उससे पहले जो गतम बुद्ध थे वह सामाजिक और राज करांती कर चुके थे तो वह संग दिरे-दिरे कमजोर पढ़ता गुआ और जो बमन लोग हैं इन लोगोंने दिरे-दिरे उस संग को कमजोर कर दिया या हमारे कुछ गलती से और दिरे-दिरे वह बमनों का परवेश होने लगा और हमारा संग कमजोर पढ़ने लगा और हम तूटते गए और दिरे-दिरे गुलाम बनते गए लेकिन हमारे महापुर्ष जो हैं है जोतीवा फूले है और महातमाज जोतीवा फूले हैं बाबा साहिवा मेड कर इन लोगोंने सब जो समण संगत में रहें एक जूट रहें आपको पर अध्यानता है हमारे अंदर तो धीरे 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 हमारे लोग 6,743 जातियों में बांड दिये गए या कुद बढ़ गए क्योंकि हम तो बंड़ों पर आरोब लगाता है कि 6,743 जातियों में बढ़ दिया है लेकिन उन्होंने बाटा है नहीं बाटा हम कुद बढ़ गए अपने एंकार हो गए सब अलग-अलग पेसे से बंद गए तो दिरी दिरे अलग 6,743 जातियों बढ़ गए 1947 के आजादी के बाद बाबा साब को संविधान का निर्मान करने का जो दायत सोपा उन्होंने पूरे अपने जीवन में सबसे बड़ा काम संविधान बनाने का किया और पूरा जो महापुरसों के संगर्ष का निचोड है वो संविधान में डाल दिया अब आगे रास्ता य तेटालीश जातियों की उनको आगे जितने भी संगठन बनाए तो चेजार साथ सो तेटालीश जातियों को जोडने के लिए 49 लाग संगठन बना ले यानि आप अगर आजादी के बाद में कैलिकुलेशन करें तो चार से पांच संगठन डेली बन रहे हैं से चार से पांच लाग संगठन निष्कریया हैं बिल्कुल तो थे रहें 6,700 जातियों को 29,000 जातियों में बाड़ दिया है इस बहुत ही काम मुश्कुल हो गया है उनको जोड़ना कोई किसी से बात नहीं करना चाहता है सिर्प उनको चंदा देते रहो तो बात करेंगे आप से घराब ने चंदे के लिए मना कर दिया तो आप से बात ही नहीं कर पर नों को चंदानी दे रहे हैं यह कर रहे हैं यह कर रहे हैं यह कैसे सुदेराजी पूरता है आपके सामने 133 सांसत बेटे हैं तो क्या कर रहे हैं तो दल के प्रत्रीदी बन के रहे हैं हमारे प्रत्रीदी है ही नहीं तो पर हम किसको चंदा दे हैं वहिया हमें तो जुड़ना है और जीतने के पायदे बहुत है दो अप्रेल 2018 को जो हमारा संगर्स किया हलाकि उसमें कई लोग हैं विचारे बीर गती को प्राप्त हुए लेकिन हमारा संभिदान तो जो पन्ना प्रत्रीदी बच गया है किसान अभी हल कंद रहन है किसान मी एक साथ जुटे 32 संभटन एक साथ मैं मेंटा ने ता की जरुण और उन्होंने सरकार को जुकाया एहंकरी सरकार को जुकाया तीनों कानून पाफुस करा है इसे प्रकार से अगर हम एक जुट हो हमें नेता की जरूरत नहीं है, समण संग में कोई नेता है, नेता होता भी नेता, क्योंकि भगवान को तो नेता थे यह नहीं, हाँ वो समण संग को महारदरसन जरूर करते थे, क्योंकि जो जानता है वो महारदरसन उसको करना भी चाहिए, ऐसा भावा सापने बहुता है, भा से अपील करता हूं कि समन संग है इसमें सब जुडिये हैं हम 120 करोड से ज़्यादा है वारत के अंदर सोरी तो हमें जुड़ना है और जीतना है यह 15 करोड लोग हम पर सासत कैसे कर रहे हैं हमारे अधिकारों को बेच रहे हैं आये जिन समिधान के एक-एक अधिकार के पन्ने काड़के पैंक नहीं चले जान रहे हैं लिगन हम देख रहे हैं हम संग रनोगे तर्फ देख रहे हैं लेकिन संगटन नंके माम घृप इसलिए हमें संग हृआन जिच्छ GG अगर हम एक साथ 120 करोड आदमी जुड़ गे तो दीरे-दीरे हमको खुदी ताली में परोज देंगे, वो खुदी अपने डर जाएंगे का अपने, वो खुदी अपने अधिकार मांगेंगे, हमसे मांगने की जरुत ही नहीं पड़ेगी, तो मेरा थोड़ा गला कराब है, काजी जो काम हो रहा है, तो मैं यहीं पर मेरी वास समाप करता हूं, यह भी नमा मुझा है. अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती है, या बाकी वीडियो अच्छी लगी है, और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए, या किसी को gift में भेजनी चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़नी चाहिए या print में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी part को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सबी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप youtube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेणं गच्छामी संगं सरेणं गच्छामी तूतियं पी बुद्धं सेणं गच्छामी तूतियं पी बुद्धं सेणं गच्छामी तूतियं पी धम्मं मर्सेणं गच्छामी तूतियं पी बुद्धं सेणं गच्छामी तूतियं पी जंगं सेणं गच्छामी बुखियं पी संदम सर्वं कच्छामी तर्थियं पी गुद्धं सर्वं कच्छामी बुखियं पी संदम सर्वं कच्छामी तर्थियं पी संदम सर्वं कच्छामी